नमस्कार, मैं Amrendra Tiwari all time public India पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, जब रोजगार की बात होती है तो फिर सरकारें न जाने क्या-क्या वादा करती है। चुनावी रैलियों में आपने देखा होगा कि किस तरीके से सरकारें एक सपना दिखाती है युवाओं की छोटी आंखों में बड़े-बड़े सपने, और दिल्ली तक ये सपना भी पहुंच जाता है। सरकारें सत्ता में आ जाती है, सत्ता के सिंहासन पर सिपा सालार बैठ जाते हैं और युवाओं के रोजगार का जो मुद्दा है वो धीरे-धीरे गौण हो जाता है। अ, एक संगठन की आज हम बात करेंगे क्योंकि स्थानीय बेरोजगार मोर्चा शुरुआती तौर पे किसी भी चीज़ की शुरुआत जो है वो शून्य से होती है। हमारे साथ संगठन के कार्यकारी अध्यक्ष प्रणव सिंह जी हैं, इनसे हम पूछेंगे सबसे पहले। प्रणव जी, ये बताइए, आप लोगों ने जो यहाँ पर बैठक की है पथरगामा में माँ योगिनी स्थान के आसपास जो आपने ये महत्वपूर्ण बैठक की है, क्या कहेंगे, किस तरह की अभिव्यक्ति आज जो है बैठक से निकल कर आई है और क्या आप लोगों का उद्देश्य है?
हमारा एक ही उद्देश्य है कि अब गोड्डा जिला की युवा छली नहीं जाएगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
रोजगार देना होगा और हम रोजगार लेकर रहेंगे।
हम्म। हम्म।
यह हमारी पहली प्राथमिकता है स्थानीय बेरोजगार मोर्चा का।
हम्म।
आज हम लोगों ने बैठक जो किया यहाँ पर, हमारी संख्या बल का अंदाज़ा रांची और दिल्ली में बैठे जनप्रतिनिधि ना लगाएं या सरकार ना लगाएं। आगे चलकर हम लोग उग्र आंदोलन के लिए भी जो सो बाध्य होंगे यदि हमारे बातों से यदि सरकार और यहाँ के प्रतिनिधि रोजगार मुहैया नहीं कराती है।
तो आ, क्या ये राजनीतिक संगठन है या फिर किस तरह का आप लोगों ने मोर्चा तैयार किया है और रोजगार आप किससे मांग रहे हैं?
देखिए, मैं सबसे पहले आपके माध्यम से वैसे युवाओं, वैसे राजनीतिक संगठन को मैं जो सो बताना चाहूँगा कि यह स्थानीय बेरोजगार मोर्चा पूर्णतया जो सो गैर राजनीतिक संगठन है। इसका किसी भी राजनीतिक पार्टी से कोई लेना देना नहीं। किसी भी राजनीतिक पार्टी के जनप्रतिनिधियों की यह संगठन कठपुतली नहीं हो सक है और न ही जीवन में कभी बनने वाली है।
तो आगे जो है आप लोगों का क्या लक्ष्य रहेगा कि किस तरीके से इस, इस पूरे मोर्चा को आग, आप लोग आगे लेकर जाएंगे?
हमारे साथ युवाओं की एक ज़बरदस्त बहुत बड़ी टोली है जो कि रोज़गार के लिए जो सो इधर उधर भटक रहे हैं, रोज़गार के लिए जो सो दूर दराज जो सो अपनी रोज़गार को तलाशने के लिए जो सो निकल रहे हैं।
हम्म।
जबकि हमारे यहाँ बहुत सारे संसाधन उपलब्ध हैं, जैसे अडानी, राजमहल परियोजना, जिंदल और जो सो हमारे यहाँ के बहुत सारे ज़मीनदाताओं के ज़मीन पर जो सो एन टी पी सी जो सो अपने एम जी आर को जो सो डेवलप की हुई है।
हम्म। हम्म।
तो हमारा रोज़गार वहाँ पे भी जो सो, क्योंकि हमारे यहाँ से जो सो कोयला जाता है एन टी पी सी को, हमारा खनन, हमारा जो सो उत्पाद और जो सो भोग रहा है कोई और, तो सरकार किस नीति पर जो सो उसके साथ यह कंप्रोमाइज़ किया है?
हम्म। हम्म।
कहीं न कहीं जो सो रोज़गार भी एक मुद्दा ज़रूर रहा होगा कि जब हम आपको कोयला देंगे तो रोज़गार, तो वैसे कंडीशन में जो सो हमारे रोज़गार को कौन दबा रहा है, हमारे अधिकार को किसने छीन रहा है, या फिर हमारे अधिकार को दोहन जो सो कहीं जो सो वह मुद्रा लेकर के तो जो सो नहीं कर रहा है।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे समय लिए तो जो सो हम युवा जो सो छले जा रहे हैं। इसलिए हमारी पहली प्राथमिकता होगी कि अडानी और राजमहल परियोजना में जो सो अधिक से अधिक युवाओं को स्थानीयता के आधार पर जो सो रोज़गार मुहैया कराए। और हमारे यहाँ के आपके माध्यम से मैं ऐसे जन आपके यहाँ के स्थानीय जनप्रतिनिधियों को मैं जो सो निवेदन करना चाहूँगा कि आप हमारे जो सो इस मांग को जो सो सफल बनाने में जो सो हमारा सहयोग करें।
चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। और भी लोग हैं इनसे बातचीत। क्या नाम हुआ सर और क्या कहना चाहेंगे आज के बैठक के बारे में?
जी मेरा नाम संतोष भगत है।
हम्म।
मैं ज़िले के युवाओं को ये एक संदेश देना चाहता हूँ कि आप आकर जुड़िए।
हम्म।
आप लोग से हम लोग वादा करते हैं कि पहले आप लोग को नौकरी का प्राथमिकता दी जाएगी, उसके बाद ही हम लोग अपने बारे में कुछ सोचेंगे।
हम्म।
जब तक आपको सौ दो सौ लड़के को जब तक हम लोग जॉब नहीं दिलवा देते हैं, तब तक हम लोग अपने स्वार्थ के बारे में कुछ भी नहीं सोचेंगे।
चलिए इनसे पूछते हैं, क्या नाम हुआ सर और आज की बैठक से संबंधित क्या कहना चाहेंगे?
मेरा नाम चंदन तिवारी हुआ।
आज की बैठक से संबंधित क्या कहना चाहेंगे?
मेरा नाम चंदन तिवारी हुआ।
हम्म।
बैठक से यही चाह रहे हैं कि जितने बेरोजगार युवा हैं वो आके इस संगठन से जुड़े और जितने।
हम्म। हम्म।
में स्थानीय बेरोजगार मोर्चा को एक नई ऊंचाई मिलेगी और ये तभी संभव हो सकता है कि जब इस संगठन से आकर हमारे नए युवा पीढ़ी जुड़ेंगे।
हम्म।
और इसी बैठक का एक ही पर्पस था कि स्थानीय लोगों को यहाँ पे रोज़गार दिया जाए। और।
चलिए चलिए आइए फटाफट आप लोगों से भी जान।
और
क्या नाम हुआ सर, कहाँ से आए आप?
मेरा नाम मोहम्मद गुलफराज अंसारी है, मैं मोहनपुर से आया हुआ हूँ।
जी। आ, कैसे पता चला स्थानीय बेरोजगार मोर्चा के बारे में और किस लिए आए हैं आप?
सोशल साइट से पता चला। मैं यहाँ इसलिए आया हूँ ताकि जितने भी बेरोज़गार लोग हैं, मैं भी एक बेरोज़गार ही हूँ और मैं भी जॉब के लिए भटक रहा हूँ यहाँ से वहाँ।
हम्म।
आज जो गवर्नमेंट वादा करती है कि ये कर देंगे वो कर देंगे, but I think all to all are totally waste and nothing.
हम्म। हम्म। Hmm.
Okay, so I would like to say to the government that you don't say, don't promise, you provide the jobs to all the youths.
hmm. hmm.
Okay,
इतना अच्छा अंग्रेजी बोलते हैं फिर भी रोजगार नहीं मिला आपको?
बस यही तो प्रॉब्लम है ना।
हैं?
इंडिया के लोग पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा इंडिया में इंग्लिश बोलने वाले रहते हैं, लेकिन जॉब्स के लिए इंडिया में कोई जगह नहीं है।
हैं। ये हम लोग सुने हैं कि भाई अंग्रेजी बोलने वालों को रोजगार जल्दी मिल जाता है, लेकिन फिर भी देखिए ये इनको रोजगार नहीं मिला है और ये अपनी व्यथा जो है और कथा दोनों बता रहे हैं कि क्यों। उम्मीद है कुछ बदलेगा अभी जो जिस तरीके से आप लोग संगठन बनाए हैं, उम्मीद है कुछ बदलेगा, बदलाव होगा।
बिल्कुल बदलेगा। हमारा जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो ग्रुप है, ये गवर्नमेंट को हिला के रख देगा और फिर जितने भी यूथ है जो बेरोजगार अनएम्प्लॉयमेंट है उनको जॉब मिलेगी तो मिलेगी।
हम्म। हम्म। चलिए इनसे पूछते हैं, क्या नाम हुआ सर?
मेरा नाम पप्पू कुमार सिंह है।
आ, क्या क्या लगता है आपको आज का क्या उद्देश्य रहा बैठक का मेन?
उद्देश्य ये है कि जितना स्थानीय बेरोजगार है, जो छलने का काम कर रहे हैं वो जो भी जनप्रतिनिधि हैं उनको इनडायरेक्ट रूप में कहना चाहता हूँ कि झंडा ढोने का समय ख़त्म हो गया है।
हम्म। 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 हम्म।
अब हमारे युवा को रोज़गार दीजिए हाँ, और उसका पालन पोषण का भरपाई कीजिए।
हम्म। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। और लोगों से इनसे पूछते हैं, क्या नाम हुआ सर?
मेरा नाम चंदन भगत है।
आ जाइए थोड़ा इधर आ जाइए आप लोग हमारे कैमरा फ्रेम में आ जाइए, आ जाइए आगे आ जाइए थोड़ा। आ, क्या कहना चाहेंगे आज की बैठक को लेकर और जिस तरीके से स्थानीय बेरोजगार मोर्चा के नाम पे संगठन बनाया गया है, यहाँ देख रहा हूँ युवाओं की भी अच्छी खासी उपस्थिति है, आ, क्या कहेंगे?
सबसे पहले तो स्थानीय बेरोजगार मोर्चा की ओर से सभी युवाओं को बधाई है कि आप सोशल साइट पर देखकर आप इस बैठक में उपस्थित हुए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और इस मोर्चा का मकसद सिर्फ एक है कि स्थानीय युवाओं को रोज़गार दिलाना। हम सभी देखते हैं कि हज़ारों ऐसे युवक हैं जो आईटीआई और पॉलिटेक्निक होकर बाज़ारों में ऐसे घूम रहे हैं।
हम्म। हम्म।
किसी भी जनप्रतिनिधि ने उनकी सुधि आज तक नहीं ली है, क्योंकि वो जानते हैं कि अगर हम इन्हें रोज़गार दिला देंगे तो ये मेरे साथ नहीं होंगे।
हम्म। हम्म।
और स्थानीय रोज़गार मोर्चा ये चाहती है और ये दृढ़ संकल्पित है कि हम हर युवा को योग्यता के अनुसार हमारे आसपास जितनी भी कंपनियां हैं, मैं उन्हें सीधे तौर से ये कहना चाहता हूं कि आप बाहरी को प्राथमिकता न दें और आपको बैठाने में और आपको जो जगह दिलाने में जो हमने अपना प्रयास किया है, हमारे युवाओं ने, हमारे संबंधियों ने, आप उन्हें पहली प्राथमिकता दें।
हम्म। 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 चलिए आगे आ जाइए, आगे आ जाइए, बीपी आर्या जी आप भी आइए यहाँ। तो लोगों से बातचीत हम कर रहे हैं, चलिए आइए। ये बताइए कि युवाओं के नाम पे तो हमेशा से युवा जोश बात होती है, चुनाव के समय तो युवाओं को पता नहीं क्या-क्या सपने भी दिखाए जाते हैं। क्या लगता है रोजगार के मुद्दे पे जो ये मोर्चा बना है किस तरीके का काम करेगा?
ये अच्छा काम करेगा और पूरा मजबूती से अपना काम करेगा।
हम्म। हम्म।
और मैं ये कहना चाहता हूँ यहाँ के जनप्रतिनिधि को कि ज़िले में इतने इतने योजनाएं हैं, आप कहते हैं कि हमने इस योजना ये ये योजनाएं हम ला रहे हैं, इस योजना से प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से लोगों को रोज़गार मिलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। जी।
आज तक इतने प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से जो योजनाएं आई उसमें रोज़गार क्यों नहीं मिला युवाओं को?
हम्म। हम्म। हम्म।
सिर्फ युवा के आपका झंडा ढोने के लिए, खाली पेट झंडा ढोने के लिए है?
हम्म।
युवा जो है ऐसे बेरोजगार पड़ा रहेगा, आप आपके उंगली उंगली के निशारों पे ऐसे ही नाचेगा।
हम्म। हम्म।
तो आपकी ये प्राथमिकता होनी चाहिए, जब युवा आपके लिए अपना कीमती समय दे रहा है तो आप आपको भी होना चाहिए कि नहीं हम भी उन युवाओं के लिए कुछ करें, उनके कीमती समय का बहुमूल्य जो ये है ऋण चुकाए।
हम्म। हम्म। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। इनसे पूछते हैं, क्या नाम हुआ आपका? आइए सर आइए, दीपक जी भी आइए। क्या नाम हुआ आपका और यहाँ क्यों आए हैं आप?
रोजगार के मुद्दे पर के लिए आए हैं।
कहाँ से आए हैं सर?
पड़िया हट से आदित्य भगत नाम हुआ।
पोड़ैया हाट से आए हैं। मतलब देख रहा हूँ कि बहुत सारे जगहों से लोग यहाँ आए हैं। आ, क्या आप लोगों की मांग है?
हम लोगों की मांग है, हमारे आसपास में इतनी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं लेकिन हमें रोज़गार नहीं।
हम्म।
हमें रोज़गार के लिए दूसरे राज्य भटकना होता है, वो भी नियरेस्ट राज्य में हम लोग को रोज़गार नहीं मिलता, उसके लिए भी हमें जाना पड़ेगा हरियाणा, पंजाब वगैरह वगैरह जगह।
हम्म। हम्म।
इतनी बड़ी बड़ी कंपनियाँ होते हुए भी, कौशल दक्षता होते हुए भी हम लोगों को रोज़गार यहाँ पे नहीं मिल रहा है।
हम्म। चलिए चलिए इन लोगों की रोजगार की, आइए सर, आइए आइए इनसे पूछते हैं। क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम प्रदीप मंडल हुआ।
प्रदीप जी। अच्छा प्रदीप जी, ये बताइए कि जो स्थानीय बेरोजगार मोर्चा का गठन हुआ है, क्या उम्मीदें लग रही है आप लोगों को?
उम्मीदें तो लग रही है कि सरकार को झुकना ही होगा और जॉब देना ही होगा। काहे कि बेरोजगारी जब चुनाव का समय आता है तो सरकार बहुत झूठे वादे करके वोट लेते हैं, हम ये करेंगे युवा के लिए, हम वो करेंगे युवा के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
युवा को ठगा जा रहा है। युवा को कब तक ठगा जाएगा?
हम्म।
आज हम लोग का महागामा ई में बहुत बड़ी कंपनी है, हम लोग को जॉब नहीं दिया जा रहा है।
हम्म। हम्म।
गोड्डा में अडानी पावर प्लांट है, <clears throat> लोकल को जॉब नहीं दिया जा रहा है।
हम्म।
आखिर युवा कहाँ जाएंगे? बोलते हैं लोकल को जॉब नहीं देंगे।
हम्म।
लोग युवा दर दर भटक रहे हैं, लोकल युवा।
हम्म।
तो कब तक युवा भटकेंगे?
हम्म, सवाल बहुत बड़ा है। कह रहे हैं कि कब तक युवा भटकेंगे, भटकाव से ठहराव की ओर कब तक जाएंगे? कोई सिक्योरिटी नहीं है। संविदा वाले, कॉन्ट्रैक्ट वाले, मैं तो हमेशा से जनता संवाद के कार्यक्रम के माध्यम से आपने देखा कि लॉकडाउन के समय में किस तरीके से करोड़ों Jharkhand वासियों की मदद की गई थी और आप, आपने Alltime Public India को यहाँ तक पहुँचाया। ये सवाल बहुत बड़ा है और हमेशा से आप देखते होंगे शाम के आठ बजे आप जब कॉल करते हैं, ज़्यादातर कॉल इसी बात को लेकर आते हैं कि सर रोजगार कब आएगा, रोजगार कब मिलेगा। Everybody is questioning about employment और ये बहुत बड़ा मुद्दा है। दीपक जी हमारे साथ हैं। दीपक जी, ये बताइए, जो आप लोगों ने अभी बेरोजगार मोर्चा का गठन किया है, तो क्या ये आगे चल के ये भी भटक जाएगा जिस तरीके से अभी कह रहे हैं कि भाई भटकाव बहुत है, रोजगार लेकिन कहीं दिख नहीं रहा है, क्या आप लोगों को क्या उम्मीदें हैं?
देखिए, जैसा कि हमारे संगठन के नाम से ही हमारा एजेंडा क्लियर है, स्थानीय बेरोजगार मोर्चा।
हम्म। हम्म।
स्थानीय जो बेरोजगार हैं उसे कैसे अधिक से अधिक अवसर मिले।
हम्म।
और मैंने कई कैसे टीवी डिबेट्स में वगैरह में देखा है कि देश की सबसे बड़ी समस्या जनसंख्या है, तो ये है, नहीं, लेकिन मैं दावे के साथ कहता हूँ देश की सबसे बड़ी समस्या बेरोजगारी है।
हम्म। लेकिन रोजगार, हम्म।
क्या चीन में जनसंख्या नहीं है?
हम्म।
कैसे इतना डेवलप कर रहा है?
हम्म।
क्योंकि वहाँ हर हाथ में काम है, यहाँ पर हर हाथ में काम नहीं है।
हम्म।
और हमारा देश चीन से अधिक युवा देश है, पूरे विश्व में सबसे अधिक युवा देश है, क्योंकि पूरे विश्व में सबसे अधिक युवा हमारे देश में निवास करती है।
हम्म।
लेकिन हमारे देश के जो युवा हैं उसके हाथ को बांध के रखा गया, उसको उसको शक्ति प्रदर्शन करने का मौका नहीं दिया जा रहा है, उसका प्रतिभा का गला घोटा जा रहा है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने ये संगठन बनाया है। सिर्फ सरकारी नौकरी ही नहीं, स्थानीय स्तर पर जो भी कंपनियां आ रही है उनमें हमारे स्थानीय युवाओं को रोजगार मिले, नौकरियां मिले और अच्छे जगह पर मिले।
हम्म।
वो बेवजह सिर्फ टोका नहीं फंसाने देंगे हम लोग, अच्छे जगहों पर मिले।
हम्म।
हम लोग बंधुआ मजदूर के तरह नहीं है कि कोई बाहर से आके यहाँ हुक्म चलाएगा और हम लोग उसको मान लेंगे।
हम्म। हम्म।
आज अडानी कंपनी और ईसीएल कंपनी के जीएम सब यही कर रहे हैं, हम लोगों को गुलाम समझ के रखे हैं।
हम्म। हम्म।
ये गुलामी की जंजीर अब बहुत बड़े अब वज्र बनकर उनके ऊपर गिरने वाला है।
हम्म।
हम लोग जोरदार आंदोलन करने को भी तैयार हैं।
हम्म।
किसी भी हालत में हम लोग स्थानीय के लिए लड़ेंगे। हमारा संगठन को किसी राजनीतिक दल से कोई मतलब नहीं है, किसी चुनाव में हमारी भागीदारी नहीं होगी।
हम्म।
सभी धर्म के लोगों का, सभी जाति के लोगों का इसमें स्वागत है, क्योंकि रोजगार सबकी ज़रूरत है। आज अगर हर हाथ को काम मिलने लगेगा तो निश्चित ही हमारा देश तरक्की करेगा।
हम्म। तो रोजगार आप किससे मांगेंगे? रोजगार कंपनियों से मांगेंगे आप लोग, सरकार से, सेंट्रल गवर्नमेंट से मांगेंगे, स्टेट गवर्नमेंट से मांगेंगे, निजी कंपनियों से मांगेंगे?
देखिए, जो जिसके क्षेत्र के अंतर्गत आएगा, जो संघ के क्षेत्र के अंतर्गत आएगा, वैसे में हम लोग केंद्र सरकार से मांग करेंगे, उनके ऊपर दबाव डालेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
हो सकता है तो उनके विरुद्ध हम लोगों को जहाँ जाना पड़ा वहाँ जाएंगे।
हम्म।
राज्य सरकार के अंतर्गत जो मुद्दे हैं और जो विषय हैं, उसके लिए हम लोग रोज, रोजगार के लिए राज्य सरकार के पास जाएंगे, उनसे मिलेंगे, अपनी बातों को रखेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
और हम लोग बिल्कुल गांधीवादी तरीके से, हम लोग महात्मा गांधी को मानने वाले लोग हैं।
हम्म।
हम लोग कहीं तोड़ फोड़ हिंसक आंदोलन नहीं करेंगे, बिल्कुल अहिंसावादी तरीके से अनशन करेंगे, धरना करेंगे, प्रदर्शन करेंगे। कभी भी हम लोग सरकारी काम में बाधा बनने का काम नहीं करेंगे, लेकिन इन सबों के माध्यम से हम युवा अपनी ताकत का एहसास दिलाएंगे और उनसे रोजगार लेकर रहेंगे।
हम्म। हम्म। चलिए चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। और आइए आइए ज़रा आपसे भी पूछें, कहाँ से आए हैं आप?
बक्सरा से।
अच्छा, ये बताइए कि रोजगार के मुद्दे पे जिस तरीके से युवाओं की टीम यहाँ पे आप देख रहे हैं, क्या आप लोगों की डिमांड है सबसे ज़्यादा?
सबसे पहले तो मैं अपने आपके चैनल को धन्यवाद देना चाहूँगा और यहाँ पे जो आज आए हैं, यहाँ शुरुआत हुई है लड़ाई की।
हम्म।
अगर सरकार यहाँ नहीं सुनती है तो आगे की लड़ाई लड़ी जाएगी, अनशन की जाएगी। और हमारे बक्सरा और मोतिया जो है उसके बगल में अडानी कंपनी हुई है।
हम्म।
जब ज़मीन ले जा रही थी तो उस समय बोले थे कि आपको नौकरी देंगे कंपनी में, और आज उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल वाले को और बिहार वाले को नौकरी दी जा रही है।
हम्म। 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 चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। तो इन सभी युवाओं की मांग है कि जल्द से जल्द नौकरी के लिए आगे आना होगा, चाहे वो गवर्नमेंट की कंपनी हो, चाहे वो राज्य सरकार के अंदर हो, चाहे केंद्र सरकार। सबसे बड़ा सवाल आज Alltime Public India भी उठाती है कि रोजगार, रोजगार कब मिलेगा, क्या इनसिक्योरिटी लाइफ में रहे तो फिर वो कैसे डील करेगा कोई भी ह्यूमन बीइंग जो है। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। फिर मिलेंगे नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। जय हिंद, जय भारत, जोहार Jharkhand, जय Jharkhand.